Hello everyone, welcome all of you to the platform teaching Pariksha. HPSC यानी कि हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन में अब vacancy देखने को मिली है। जैसे कि मैंने आपको कहा भी था कि हरियाणा में, यूपी में, राजस्थान में और सभी स्टेट्स में इलेक्शन से पहले आपको vacancy देखने को मिलने वाली है। तो ये vacancy आपके pgt, जी हाँ, हरियाणा में pgt की vacancy निकल चुकी है और पूरा का पूरा नोटिस सबसे पहले आपको teaching pariksha के द्वारा ही दिखाया जा रहा है। तो आप देखिए हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन यानी कि एचपीएससी में जो vacancy निकली है वो निकली है पोस्ट ग्रेजुएट टीचर्स की, जो कि आज ही आपको ये पब्लिकेशन देखने को मिला है, यानी कि आज ही ये नोटिस देखने को मिला है। और परसों से आप pgt की जो vacancy है उसमें पूरा का पूरा भागीदार दिखा पाएंगे, उसमें फॉर्म फिल अप परसों से कर पाएंगे, ये बात ध्यान रखिए। अब पूरी की पूरी notification को हम लोग समझेंगे, मैं आपको क्लियर कर दूंगी आपको क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या आपको इसमें एज चाहिए, क्या आप हरियाणा के रेजिडेंट होंगे, ये सब पूरा का पूरा मैं आपको यहाँ पर क्लैरिफाई करके आपको नोटिस बताने वाली हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए बात करते हैं हमारे सेशन की। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि हरियाणा में पोस्ट ग्रेजुएट टीचर यानी कि pgt की vacancy निकली है पूरे के पूरे हरियाणा में और मेवात कैदियर में ये vacancy निकली है। स्पेसिफाई किया है यहाँ पर कि आप जो रजिस्टर कर पाएंगे वो कर पाएंगे H T T P H P S C dot government dot in पर। इसी के साथ साथ आपको लॉगिन करने के लिए सबसे पहले तो रजिस्टर करना पड़ेगा, उसके बाद अपनी लॉगिन आईडी बनाकर आधार नंबर, वर्चुअल आईडी वगैरह आपको बायोमेट्रिक आपको देनी होगी, बनानी होगी। ये बात की बात है, ये फॉर्म फिल करने के बाद है। पहले तो क्वालिफिकेशन तो मैच हो आपकी, तो यहाँ पर पेमेंट भी आपकी जो ऑनलाइन का मोड है वहीं से ही होगा और यहाँ पर आपकी पेमेंट का प्रिंट आउट आपको निकाल के और एप्लीकेशन फॉर्म आपको निकाल के तुरंत ही रख देना है। और देखिए क्लियरली यहाँ पर मेंशन है कि देखिए after making payment the candidate have to take print out of their application form and upload the same after duly checking और साइनिंग it. जब आप पेमेंट कर देंगे उसके बाद प्रिंट आउट निकालिएगा पेमेंट का और उस फॉर्म को फिल कीजिएगा, चेक कीजिएगा कि आपका जो भी एप्लीकेशन फॉर्म है, फिर उस फॉर्म को आपने अपलोड भी करना है। सारी की सारी इंफॉर्मेशन को ध्यान रखिएगा। फिर उसके बाद आपने जब अप्लाई कर देंगे तो फिर उसके बाद आप लॉगिन करके वगैरह आप जब भी एडमिट कार्ड आएगा आपको बता दिया जाएगा। सिंपल सी बात है ये। अब Haryana public service selection commission है, तो यहाँ पर जैसा कि आपको मैंने क्लियर किया अभी कि आज ही इसका, अभी इसका नोटिस देखने को मिला है और इसकी जो ओपनिंग डेट है वो है 25 तारीख, यानी कि परसों से आप इस फॉर्म को फिल कर पाओगे और इसकी क्लोजिंग डेट है 14/8, यानी कि करीब करीब आपको सवा महीना मिला है फॉर्म फिल करने का। इसी के साथ साथ यहाँ पर यह भी क्लियर किया है, इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देती हूँ कि कैंडिडेट को एलिजिबिलिटी के लिए क्या करना होगा।
तो एलिजिबिलिटी के लिए क्लियरली यहाँ पर मेंशन है कि ई एडमिट कार्ड जो कि कैंडिडेट का है वो यहाँ पर लगने वाला है, और जो भी आप डॉक्यूमेंट्स यहाँ पर डालेंगे वो डॉक्यूमेंट्स आपका इंटरव्यू के टाइम पे चेक करेंगे। तो यानी कि यहाँ पर इंटरव्यू भी होगा, ये बात तो क्लियर हो गई। और इसी के साथ साथ जो भी कमीशन आपकी एलिजिबिलिटी को देखकर डिसीजन लेगी वो फाइनल होगा, यहाँ पर क्लियरली लिखा है। अब अप्लाई करने की बात अगर करें तो आपको मैंने अभी बताया कि H T T P H P S C dot government dot in पे आपने अप्लाई करना है। और इसी के साथ साथ आपने लास्ट डेट को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर अप्लाई करना, मतलब 14 से पहले आप लोग अप्लाई कर दोगे। इसी के साथ साथ कैंडिडेट को अगर कोई हेल्प चाहिए तो आप इन नंबर्स पे या फिर ईमेल करके आप लोग मदद मांग सकते हैं। और इसके साथ साथ अगर हम बात करें वैकेंसीज की कि वैकेंसीज कितनी है, तो वैकेंसीज के लिए देखिए ये सब वैकेंसीज है। टोटल में अगर हम बात करें जनरल कैटेगरी की तो जनरल कैटेगरी की आपकी 1703 vacancy है, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स को मिलाया मैंने, ठीक है। और बाकी कैटेगरीज की भी आपकी वैकेंसीज आप देख सकते हैं, आपको पूरा नोटिस ये हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। तो यही बताया गया है कि आपने जो भी आपका रिजर्वेशन है आप उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। अब असेंशियल क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो क्वालिफिकेशन की होती है वो यही होती है कि मैट्रिक में आपके हिंदी या संस्कृत होना कंपलसरी है। Ten plus two B A M A with Hindi as one of the subject. Ten plus two में बी ए में एम ए में आपके हिंदी एक सब्जेक्ट तो होना ही चाहिए, ये बात यहाँ पर क्लियर की गई। इसी के साथ साथ हरियाणा टेट यानी कि htet क्वालिफाई आपका होना चाहिए। अगर pgt की vacancy है तो htet पेपर 2 आपका क्लियर होना चाहिए। और इसी के साथ साथ स्कूल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि एसटेट आपका क्लियर होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। इसके साथ साथ असेंशियल क्वालिफिकेशन ये आपको दी गई है कि pgt बायोलॉजी के लिए आपको क्या चाहिए, PGT chemistry, commerce, economics, English, fine art, geography, Hindi, history, ये सारे के सारे जो भी जिन पर भी vacancy निकली है उसके लिए आपको टोटली यहाँ पर सब्जेक्ट दिया गया है, ठीक है, क्लियर है। और ये क्लियरली लिखा है कि 50% नंबर होना जरूरी है आपका, ठीक है। और ग्रेजुएशन वगैरह में पीजीटीज में आपका 55% होना जरूरी है, ये क्लियरली मेंशन है यहाँ पर। और जो भी आपकी डिग्री होगी वो रिकॉग्नाइज बोर्ड की होनी चाहिए। और अगर आप डिफरेंशियली एबल्ड है, यानी कि आप एस सीज, एस टीज वगैरह हैं तो भी आपको ये सब पे ध्यान देना होगा, ठीक है। और क्लोजिंग डेट से पहले ही सब कुछ फिल कर दीजिए, क्लियरली मेंशन है यहाँ पर। और इसके साथ साथ आपको पैटर्न भी बता दिया कि आपके एग्जाम कैसा होने वाला है। तो एग्जाम पैटर्न की देखिए, हरियाणा की जब भी स्क्रीनिंग आती है तो वो बिल्कुल क्लियरली आपको नोटिस देता है। तो देखिए, अगर हम यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ एमसीक्यू की बात करें तो 100 एमसीक्यू आपके आने वाले हैं, जिसमें ड्यूरेशन आपको दिया जाएगा दो घंटे का। टोटल मार्क्स दिए जाएंगे आपको 100, all questions carry equal marks, ठीक है। इसके लिए ईच क्वेश्चन में आपको पांच ऑप्शंस दिए जाएंगे, A B C D E, और उसके बाद आपको अप्रोप्रिएट ऑप्शन चूज करना होगा। सबसे बड़ी बात क्या है यहाँ पर, आपको नेगेटिव मार्किंग भी देखने को मिलेगी, यानी कि जब एक क्वेश्चन गलत हुआ तो एक नहीं, आपके one point one point two five number कटेंगे, यानी कि सवा नंबर आपका एक क्वेश्चन पे कटेगा। बिल्कुल क्लियरली मेंशन है। आपका जो पेपर है आपने फाइव सर्कल करेक्टली फिल करने हैं, याद रखिएगा। यहाँ पर क्लियरली लिखा है कि one fourth marks will be deductive for each wrong answer. हर एक गलत आंसर का आपका one point one by fourth यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव नंबर आपका डिडक्ट होगा। और मीडियम क्या होगा, इंग्लिश लैंग्वेज में biology, chemistry, home science, mathematics और फिजिक्स। और बाइलिंगुअल में देखिए क्लियरली ये सब बहुत क्लियर बता रहे हैं कि आपका जो पेपर होगा pgt बायोलॉजी का, केमिस्ट्री का, होम साइंस का, मैथ्स का, फिजिक्स का, वो आपका सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में होगा। और बाइलिंगुअल में आपके कौन कौन से होंगे, तो commerce, economics, fine arts, geography, history, music, physical education, political science, psychology और सोशियोलॉजी, ये आपका बाइलिंगुअल होगा। तो ये इन बेसिक बातों पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। और language subject such as English, Hindi, Sanskrit, Urdu, Punjabi, ये आपके अपने ही लैंग्वेज में होंगे, ठीक है। याद रखिएगा कट ऑफ जो होगी वो आपकी cut off of twenty percent, twenty five percent in screening test. तो 25% जो है वो स्क्रीनिंग टेस्ट का लगेगा और आपके जो पीछे के भी है एग्जाम्स उसको भी यहाँ पर कंक्लूड किया जाएगा। तो ये बेसिकली बात करें तो आपके सब्जेक्ट की ड्यूरेशन बता दिया यहाँ पर। जो सब्जेक्ट की नॉलेज होगी वो आपकी टाइम ड्यूरेशन होगा तीन घंटे का, टोटल मार्क्स 150, वो जनरल पेपर था। और मीडियम तो आपको मैंने अभी पीछे बताया था कि ये कुछ इंग्लिश लैंग्वेज में होंगे, कुछ बाइलिंगुअल में होंगे, ठीक है, ये बात ध्यान रखिएगा। इसका जो होगा मिनिमम कट ऑफ जाएगा 35%। याद रखिएगा जो आपका जनरल पेपर है उसका 25%, इसका जो आपका सब्जेक्ट पेपर है इसका 35%। तो नॉलेज के सब्जेक्ट जो आपका वेटेज होगा आपके सब्जेक्ट की नॉलेज का वो 87.5% ली जाएगी। आपका इंटरव्यू होगा, वाइवा होगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आपका इंटरव्यू होगा, वाइवा होगा, जो कि 12.5% इसका भी लिया जाएगा। तो ये दो मिला के आपका 100% बनेगा, यानी कि आपको सब्जेक्ट की नॉलेज, जर्नल पेपर और फिर वाइवा इंटरव्यू भी देना होगा। बहुत ही अच्छा सिस्टम, बहुत ही बेहतरीन सिस्टम, और आप ये मान के चलिए नई एनईपी के अनुसार सिस्टम ये बनाया गया है, बहुत बढ़िया। तो ताकि चीटिंग्स वगैरह जो होती रहती हैं वो ना हो। और लास्ट में आपको मोटिवेट करने के लिए यहाँ पर सैलरी बताई गई है, तो स्केल ऑफ पे है 47,600 से लेकर करीब 1.5 लाख तक का आपका पे यहाँ पर बताई गई है, बहुत बढ़िया पे है। और पोस्ट के रूल्स वगैरह बताए गए हैं, भाई इंडियन होने चाहिए आप, ये क्लियर बताया गया है। तो ये थी आपकी। और हरियाणा में जो रिलैक्सेशन होगा वो क्लियर बताया गया है कि जो एज लिमिट होगी जनरल वालों की, जो एज लिमिट होगी वो 18 साल के ऊपर आप होंगे, 42 इयर्स तक यहाँ पे दिया गया है। और इसी के साथ साथ भाई रिलैक्सेशन मिलेगा schedule caste of Haryana, backward class of Haryana, disabled वालों को भी रिलैक्सेशन वगैरह सब यहाँ पर मेंशन किया है एक्यूरेटली, बहुत ही बढ़िया। और जो अनमैरिड वुमेन है उसको भी 5 साल का रिलैक्सेशन दिया गया है। तो यानी कि जो अनमैरिड है और वो 42 अबव हो चुके हैं उनको भी 5 साल का यहाँ पर रिलैक्सेशन बिल्कुल क्लियरली दिया गया है। तो अब आप ये मान के चलिए बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी आ चुकी है आपके पास। जिनका भी htet क्लियर है वो प्लीज अप्लाई करें, क्योंकि वैकेंसीज का दौरा भी रहेगा। इलेक्शन से पहले आपको सभी स्टेट्स पर यहाँ पर वैकेंसी देखने को मिलने वाली है। डी ट्रिपल एस बी, अभी तो हरियाणा की वैकेंसी शुरू हो गई है, pgt, फिर टीजीटी, फिर prt. तो आप मान के चलिए बहुत बढ़िया चांस है, इसको अप्लाई कीजिए, बढ़िया मस्त तरीके से अपने आप को इवेल्युएट कीजिए। हम मिलते हैं आपसे, ये एग्जाम की तैयारी करवाएंगे आपको, और जो भी नोटिस आ रहा सब, सबसे पहले आपको teaching pariksha के द्वारा ही दिया जाएगा। ओके, चलिए bye bye everyone, thank you so much for watching, bye, take care. अगर वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.